Hey, what's up guys, this is me Ravindra Rana. Welcome back to another video 10 basic parkour move. तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं 10 basic parkour move step by step. दोस्तों सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए हम प्रत्येक मूव को 3 स्टेप में सीखेंगे, जिसमें सबसे आसान स्टेप को हम पहले सीखेंगे, उसके बाद हार्ड को। तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि वीडियो में मिलने वाले कमाल के पॉइंट्स आप अच्छे से फॉलो कर सकें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियो से कनेक्टेड रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, फर्स्ट जो मूव है शोल्डर रोल है। ये काफी बेसिक रूल है और बहुत सारे flip के बाद या फिर जंपिंग एक्सरसाइज के बाद इसकी जरूरत आपको पड़ने वाली है आगे एडवांस लेवल में। तो देखना, यहाँ से सबसे पहले नीचे बैठ जाएं और उसके बाद आपने साइड, ये आपने शोल्डर लगाते हुए रोल करना है। यहाँ से 1, इस तरह से आपने शोल्डर रोल करके खड़े हो जाना है।
दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मूव है parkour के लिए। अगर आपको शोल्डर रोल आता है तो इससे आप जंप के बाद या फिर flip के बाद अपने बॉडी वेट को आसानी से कंट्रोल कर सकते हो, जिससे आपको इंजरी नहीं होगी। तो कंटिन्यू इस तरह से प्रैक्टिस करें। जितना अच्छा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, उतना अच्छा आपका मूवमेंट आएगा।
सेकेंड मूव है डाइव रोल। तो ध्यान से देखें, सबसे पहले हम खड़े खड़े करेंगे। रेडी, अप। डाइव रोल में बेसिकली हम अपने पैर को सीधे रखते हुए रोल करते हैं आगे, इस तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। ये बेसिक डाइव रोल है जो कि आप खड़े खड़े सीख सकते हैं। स्टार्टिंग में आप ग्रास में सीख सकते हैं या फिर सॉफ्ट लैंडिंग पिट मैट में भी सीख सकते हैं आप।
धीरे धीरे डिफिकल्टी को बढ़ाएं और रनिंग के साथ करें। उसके बाद आप ऑब्स्टिकल के ऊपर से भी इस तरह से डाइव रोल को कंप्लीट कर सकते हैं। जंप करने के बाद दोनों हाथों में वेट लेना है और बॉडी वेट को कंट्रोल करते हुए रोल करना है आगे की तरफ।
सो गाइस, बढ़ते हैं थर्ड मूव की तरफ। थर्ड मूव है वॉल क्लाइंब। इस तरह से बेसिक में इस तरह से आप पकड़ेंगे और यहाँ से इस तरह से लटक के एंड अप, यहीं से डाउन आना है आपको, अप। ओके, बेसिकली आपको आपके फोर आर्म्स और शोल्डर की स्ट्रेंथ चाहिए होती है इसके लिए, जिससे कि आप पुल कर सको अपने बॉडी को ऊपर की तरफ। और यहीं पर आपने पैर से भी पुश करना है ऊपर ताकि आप इजीली ऊपर चढ़ सकें।
सबसे पहले इस तरह से दीवार लें और दोनों हाथों से टाइट ग्रिप करते हुए अप एंड डाउन की प्रैक्टिस करें। इससे आपके फोरआर्म और शोल्डर की स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी, जिससे आपको जंप और रनिंग के बाद जंप करके पकड़ने में आसानी होगी। धीरे धीरे जंप और रनिंग जंप के साथ प्रैक्टिस करें। कंटिन्यू प्रैक्टिस से आप बीच के जंपिंग डिस्टेंस को बढ़ा सकते हैं। तो कंटिन्यू प्रैक्टिस करें जब तक आप परफेक्ट नहीं हो जाते।
ओके गाइस, जो फोर्थ मूव है वो है वॉल स्पिन। काफ़ी बेसिक से सिखा रहा हूँ इसको। ध्यान से देखें, सबसे पहले इस तरह बैठ जाएं इस तरह से, एंड आपने एक हाथ को ग्राउंड में रखना है, उसमें वेट लेना है और एक हाथ को इस तरह से वॉल में रखना है। ये बेसिक स्टेप है और इसको आप इजीली सीख सकते हैं। रेडी, अप। इस तरह से आपने पुश करने के बाद बॉडी को ट्विस्ट करना है। यहाँ से ध्यान से देखें, ये जंप, दोनों हाथ में वेट लेना है एंड पुश करते हुए पूरा मूव इस तरह से वन, हाथ को लगाते हुए ट्विस्ट इस तरह से में ग्राउंड में वन, के बाद यहीं से टू,
आपका स्विंग मूवमेंट इंप्रूव होने तक इस तरह से सेफ्टी के साथ कंटिन्यू प्रैक्टिस करें।
बेसिक।
जैसे ही स्विंग मूवमेंट इंप्रूव हो जाता है उसके बाद आप वॉल के ऊपर करें।
सो गाइस, फाइनल जो वॉल के ऊपर करने से पहले आपने फुली फोर्स को अप्लाई करना है, यहाँ से पूरा फोर्स अप्लाई करना है और दीवार को धक्का देना है। Then आपने जंप करते हुए पूरा ट्विस्टिंग मूवमेंट करना है, जो स्पिन मूवमेंट है वो कंप्लीट करना है।
अगला जो parkour मूव है वॉल्ट ओवर है। बेसिक में कॉन्फिडेंट लाने के लिए जंप एंड लैंडिंग की प्रैक्टिस करें इस तरह से। धीरे धीरे साइड से क्रॉस करने की कोशिश करें। ये बेसिक है। बेसिक में कॉन्फिडेंट होने के बाद थ्रू वॉल्ट और क्रॉस वॉल्ट को प्रैक्टिस करें। जब आप कंटिन्यू प्रैक्टिस करेंगे तो इन सारे में आपको कॉन्फिडेंस आने लग जाएगा, फिर आप इजीली कहीं भी प्रैक्टिस कर सकते हैं।
सो गाइस, बढ़ते हैं नेक्स्ट मूव की तरफ। नेक्स्ट मूव है प्रिसिजन जंप।
बेसिकली यह एक बैलेंसिंग जंप है जहां पर आप एक जगह से दूसरी जगह में बैलेंस के साथ जंप करके लैंडिंग करते हैं। तो ध्यान से देखें, बेसिक में हम छोटे छोटे स्टेप्स लेंगे जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव हो। उसके बाद आप हाइट में भी इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस होने के बाद बीच के डिस्टेंस को बढ़ाएं।
सो गाइस, जो नेक्स्ट मूव है वो बार के ऊपर हम बहुत सारे flip कर सकते हैं या फिर बहुत सारे parkour के मूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको स्विंग सीखना होगा। ये ध्यान से जंप करते ही आपने अपने पैरों को क्लोज करते हुए आगे की तरफ फेंकना है और चेस्ट को इस तरह से स्विंग करना है। साथ ही साथ हाथों की ग्रिप भी आपने चेंज करनी है यहाँ पर, और डाउन होना है तो इस तरह से पुश करके आप डाउन कर सकते हैं। जब आपकी स्विंग आगे की तरफ जा रही है, जब आप पीछे आ रहे हैं तो अपने हाथों को भी आपने चेंज करना है, यानी आपके हाथों की ग्रिप चेंज करनी है। यहाँ से स्विंग आगे, फिर दोबारा ग्रिप चेंज, फिर स्विंग, और प्रत्येक बार आपने ग्रिप को चेंज करना है। ध्यान से देखें।
यहाँ पर दोस्तों आपने प्रत्येक स्विंग के बाद अपने ग्रिप को चेंज करना है ताकि आपके हाथ की ग्रिप कंटिन्यू बने रहे। ग्रिप प्रैक्टिस के बाद टर्निंग मूवमेंट की प्रैक्टिस करें इस तरह से, और इसके बहुत सारे वेरिएशन भी आप सीख सकते हैं साथ ही साथ स्विंग के साथ साथ। ध्यान से देखें, और इसके साथ साथ आप मसल अप की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं।
एक बार हाथों की स्ट्रेंथ इंप्रूव होने के बाद इसके बहुत सारे आप वेरिएशन सीख सकते हैं। अगला जो parkour मूव है वो both leg straight jump. Starting में आप इस तरह से ग्राउंड में प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपके लेग की स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी और जंपिंग पावर भी इंप्रूव हो जाएगी और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ जाएगा। उसके बाद आप इस तरह से छोटे छोटे जंप के साथ अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएं। कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने के बाद आप हाइट से प्रैक्टिस स्टार्ट करें। अगला parkour move double Kong. Basic में आप इस तरह से जंप करके हॉर्स के ऊपर खड़े हो जाएं। धीरे धीरे हॉर्स को पार करने की कोशिश करें थ्रू वॉल्ट से। जब इसमें कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, ध्यान से देखें, आगे पकड़ते हुए पार करना है। अब आप डबल कॉन्ग को कंप्लीट करें। धीरे धीरे इसका डिस्टेंस बढ़ा सकते हैं आप। तो दोस्तों अगला जो parkour मूव है वो आपने मुझे बताना है और ये कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मुझे, जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा कमेंट होंगे गाइस, मैं अगला वीडियो उस parkour मूव के ऊपर बनाऊंगा। तो जल्दी से अपने parkour मूव को कमेंट बॉक्स में लिख डालें।
सो गाइस, ये थे 10 basic parkour flip जो कि आप घर के आसपास कहीं भी ऐसी जगह पे सीख सकते हैं और काफ़ी इजी है, इसमें कोई इंजरी के चांसेस भी नहीं है, आप अच्छी तरह से सीख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, अपने क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। गाइस लिंक दे रहा हूँ मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप इंस्टाग्राम में फॉलो करके अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हम फ्यूचर में आने वाले वीडियो से कनेक्टेड रहें। वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए thank you, bye bye, finish.